Hello students, welcome back to channel Dinesh sir live study in the Eklavya batch. आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप मेरे साथ बने हुए हैं, लगातार आप सीख रहे हैं मैथ्स के जो MHT-CET के कंटेंट हैं, जो आने वाले जो साल है 2021 2022 में जो एग्जाम्स होगी उसके लिए जो सिलेबस चेंज हो गया है वो सारी चीज़ें मैं डिटेल्ड में आपको सिखा रहा हूँ इस बैच में। ओके, लास्ट लेक्चर की बात करेंगे तो दो लेक्चर अभी तक हमारे हो चुके हैं। पहले लेक्चर में मैंने पूरे मैथ्स की समरी दी थी आप सभी को, एंड जो पिछला लेक्चर था ना सेकंड लेक्चर, जिसके अंदर हमने 11th standard का जो कंटेंट है 20% आने वाला है, पहले उसको हाथ में लिया है, उसके बाद 12th का कंटेंट हम लेने वाले हैं। तो 11th का जो सबसे पहला चैप्टर है MHT-CET के लिए वो है TRIGONOMETRY-II। इसका जो फर्स्ट हाफ है वो हमने कर लिया था, जिसके अंदर आपने देखा था कि जो ट्रिगो है उसके पूरे बेसिक कंसेप्ट क्या है। बेसिक कंसेप्ट से रिलेटेड वीडियो भी मैंने आपको लिंक दिया था ऑलरेडी, क्योंकि एकदम बेसिक सिखाना मतलब वो आपको इलेवन ट्वेल्थ या नाइन टेंथ से सीख रहे हैं, वो मैंने बताया नहीं था। जो भी अभी MHT-CET के लिए इलेवन ट्वेल्थ का कंसेप्ट है वो कंपेरेटिवली मैं आपको सिखा रहा हूँ पिछले लेक्चर से। अभी लास्ट लेक्चर्स में हमने देखे थे कि सम एंड डिफरेंस होगा तो उसका ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन कैसे निकालना, और बहुत सारे अलग अलग फॉर्मूलेज हमने देखे थे। अलाइड एंगल्स का ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन कैसे निकालना, ये सारी चीज़ें हमने देखे थे। आज का जो लेक्चर है इसके अंदर हम आगे का पार्ट देखेंगे इस चैप्टर के अंदर। इसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि trigonometric functions of multiple angles, multiple angle में डबल एंगल्स आएंगे कि अगर टू थीटा है, जैसे sine two theta, cos two theta, तो उसके फॉर्मूलेज कैसे होते हैं, कैसे बनते हैं। ओके, और उसी के साथ ट्रिपल एंगल भी होता है थ्री थीटा, उसी के साथ हाफ एंगल भी होगा। तो ये कंसेप्ट जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि इसके बेसिस पर बहुत सारे जो है एंट्रेंस होंगे आपके MHT-CET या जेई मेंस दे रहे हो तो उसके अंदर क्वेश्चंस आते हैं, और अगर आपको ये कंसेप्ट क्लियर होगा, फॉर्मूला याद होगा, तो आप बहुत आसानी से जो कोई भी क्वेश्चन होगा उसको आप सॉल्व कर लोगे, परफेक्ट आंसर निकाल लोगे। तो फिलहाल जो हमारी सीरीज चालू है इसके अंदर मैं पूरा जो कंसेप्ट आपको दे रहा हूँ, पूरे चैप्टर का सिनॉप्सिस दे रहा हूँ, सारी जो थियोरेटिकल पार्ट है वो बता रहा हूँ। कभी भी याद रखो कि कोई भी मतलब डायरेक्ट एमसीक्यू सॉल्व करने नहीं जाने का किसी चैप्टर का। वो जो चैप्टर है उसका जो सिलेबस क्या है, उस सिलेबस में कंटेंट क्या है, वो सारी चीज़ें सीख लो, उसके फॉर्मूले समझ लो, फिर याद कर लो, एंड उसका एप्लीकेशन, उसको किस तरह से घुमा फिरा के हम यूज़ कर सकते हैं। एक बार ये सारी चीज़ें आ गई ना, फिर उसके बेसिस पर जितने भी एमसीक्यूज होंगे उसको प्रैक्टिस करना चाहिए आपको, और वो आपको आसानी से आ जाएगा। तो चलो देखते हैं यहाँ पर जो trigonometric functions of multiple angles में, अब मल्टीपल यानी जैसे डबल ट्रिपल इस तरह से इसको मल्टीपल बोलते हैं। सबसे पहले हम लोग डबल एंगल की बात करते हैं, क्योंकि एक बार डबल एंगल आ गया तो उससे ही रिलेटेड हाफ एंगल्स है। मैं आपको इस तरह से चीज़ें बताऊंगा ना कि आपको बहुत सारे ज़्यादा फॉर्मूले याद रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक टाइप के फॉर्मूले बताऊंगा और उससे रिलेटेड दूसरे फॉर्मूले कैसे बना सकते हैं, मतलब रट्टा मारने की भी जरूरत नहीं होगी, ऐसी ट्रिक्स बताऊंगा, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो जैसे डबल एंगल, तो हम साइन देखो जनरली ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शंस में हम लोग बात करेंगे sine, cos, tan, cot, sec और कोसेक।
इतने सारे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस होते हैं, जिसमें से जो बेसिक तीन है वो ये है साइन कॉस टेन, आपको सब पता ही है। ओके, और ये जो तीन होते हैं ये इसके ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। अगर आपको साइन पता है उसका रेसिप्रोकल कर दिया तो कोसेक हो गया, कॉस का जो भाई सेक होता ही है, टेन का भाई कॉट होता है। यानी अगर आपको साइन की वैल्यू पता है तो कोसेक आ गया। जैसे कि अगर साइन थीटा है, साइन थीटा की वैल्यू टू बाई थ्री है सपोज, तो आप कोसेक थीटा की वैल्यू निकालनी चाहते हो तो साइन थीटा टू बाई थ्री है तो कोसेक थीटा, थीटा उसका भाई होता है ना, साइन का भाई कोसेक, ये उसका उल्टा हो जाएगा थ्री बाई टू बस। तो ये हमको सब ये सब ट्रिक सीखने हैं, सब मालूम होने चाहिए, सब नाइन टेंथ के कंसेप्ट है। तो यहाँ पर हम जो भी फॉर्मूले सीखेंगे, जो याद रखेंगे, ओके, वो बेसिकली थ्री जो है साइन कॉस टेन इनके लिए ही याद रखना है। सबसे पहली बात, अगर आप इन तीनों के लिए फॉर्मूले याद रखते हैं तो इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन आया जिसमें कॉट से कोसेक हो, तो हम उसको जैसे कॉट है तो टेन में कन्वर्ट कर दिया, सेक को कॉस में और कोसेक को साइन में, और फिर सॉल्व कर सकते हैं इन तीनों के फॉर्मूले से। तो हम हमेशा साइन कॉस टेन के फॉर्मूले ही ज़्यादातर देख रहे हैं चैप्टर में, पिछले लेक्चर में भी और आगे भी याद रखना। डबल एंगल की बात करेंगे तो सबसे पहले आता है साइन टू थीटा। जब साइन टू थीटा की बात करेंगे हम तो यहाँ पर याद रखो साइन टू थीटा है, फिर कॉस टू थीटा है, tan two theta, sine cos tan तीनों के साथ अगर टू थीटा है यानी डबल एंगल है तो इसका फॉर्मूला क्या होगा। हर बार क्या होता है बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार इसका मैंने पढ़ा था लेकिन मैं भूल गया, साइन का फॉर्मूला में कॉस में लिख रहे हैं, कॉस का साइन। ये ट्रिगो चैप्टर ही ऐसा, इतने सारे फॉर्मूले हैं कि आ, कितना भी याद करो बाद में कैसा ओवरलैप हो जाता है। तो आपको ना जब याद करते हो ना तो कुछ ट्रिक्स याद रखनी चाहिए कि कोई फॉर्मूला जब याद रख रहे हो तो कुछ बातें उसके अंदर होती है जिसको कंपेयर करके याद रखना चाहिए। सारी चीज़ें बताते रहूँगा मैं साथ में। जैसे साइन टू थीटा है और कॉस टू थीटा है, पहले इन दोनों की बात करते हैं फिर टेन टू थीटा की बात करेंगे। देखो साइन टू थीटा का एक बेसिक फॉर्मूला होता है, सबसे पहले टू, फिर साइन टू थीटा ना तो two into sine theta cos theta, ये बिल्कुल बेसिक फॉर्मूला है, तो ये आपको याद रखना है। अब आप बोलोगे सर ये फॉर्मूला तो हम याद रखेंगे लेकिन ये आया कहाँ से? ओके देखो मैं सबके लिए बताऊंगा साइन कॉस टेन वगैरह, तो ये आया कहाँ से। तो देखो अभी जो हम स्टेप बाय स्टेप चीज़ें सीख रहे हैं, लास्ट लेक्चर में आपने देखा था sum and difference of angles, <clears throat> उसका ट्रिगोनिक फंक्शन, तो हर एक चीज़ है ना एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होती है। तो आपने सीखा था पता है sine A plus B, sine A plus B, ठीक है, क्या था याद आ रहा है? मैंने सिखाया था पहले साइन लिख दो फिर कॉस लिख दो, प्लस है तो प्लस लिख दो, फिर कॉस और साइन, है ना, इस तरह से। और यहाँ ए बी है तो आप ए बी ए बी, यानी क्या होता है sine A cos B plus cos A sine B. अगर समझो कि ये जो टू थीटा है इसको मैं यहाँ पर ए प्लस बी की जगह पर थीटा प्लस थीटा समझ लो, टू थीटा को, सिर्फ समझा रहा हूँ फॉर्मूला कहाँ से आता है, ऐसे एप्लीकेशन कर सकते हो। कोई चीज़ें जब बोलेगा ना this is equal to what, MCQ के अंदर भी चार ऑप्शन होंगे। सो ये जो चीज़ें देखो किस तरह से कोई एक फॉर्मूला यूज़ करके दूसरा फॉर्मूला हम डिराइव कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे ये साइन ए और बी दोनों मेरे क्या है, दोनों थीटा है, सेम सेम है, तो ये हो जाएगा साइन थीटा कॉस थीटा, ये क्या हो गया कॉस ए क्या है थीटा साइन थीटा। अब यहाँ पर देखो साइन थीटा कॉस थीटा और ये भी sine theta cos theta, multiply है ना, आगे पीछे हुआ तो चलेगा। तो sine theta cos theta, sine theta into cos theta दो बार है, तो two times sine theta into cos theta. समझ में आया क्या लिखा मैंने, two times sine theta into cos theta आ गया ना साइन। अब ये साइन थीटा प्लस थीटा क्या है, साइन टू थीटा है। सो साइन टू थीटा का फॉर्मूला ये होता है। कैसे आया देखा आपने कि जो sum, sum of two angles and उसका ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन का एक फॉर्मूला साइन के लिए, उससे हमने ये निकाल लिया। तो इसी तरह से जो भी फॉर्मूले होंगे अभी आगे चल के, डबल एंगल है, ट्रिपल एंगल है, ये, ये सब इसी तरह से आप डिराइव कर सकते हो। जो पिछले फॉर्मूले आपने सीखे, एक फॉर्मूले का यूज़ करके दूसरा फॉर्मूला आप निकाल सकते हो। लेकिन क्या अभी हर बार ऐसे निकालने की जरूरत है? नहीं नहीं, आपको सिर्फ याद रख लेना है कि साइन टू थीटा होता है वो two sine theta into cos theta होता है। ये बेसिक फॉर्मूला है। जैसे आपने ये याद करके रखा है कि sine square theta plus cos square theta is equal to one, ये याद है ना आपको आइडेंटिटी। तो जैसे ये याद है, हमेशा माइंड में प्रिंट करके रखना है, sine square plus cos square is one, one plus tan square is sec square theta, one plus cot square theta is cosec square theta. तो ये जो तीनों आइडेंटिटीज, जैसे इसके बाद सेकंड थर्ड, जैसे आपने माइंड में प्रिंट करके रखी है ना, उसी तरह से ये जो डबल एंगल के फॉर्मूले उसको प्रिंट करके रखो, यानी याद करके रखो, बार बार हमको डिराइव नहीं करना। ये मैंने क्यों बताया, ताकि आपको पता चले कि कोई किस तरह से एक फॉर्मूले का यूज करके दूसरा फॉर्मूला हम डिराइव कर सकते हैं। तो अब साइन टू थीटा का ये फॉर्मूला हो गया। साइन टू थीटा का ये जो फॉर्मूला है, इसमें और एक फॉर्मूला आता है two tan theta upon one plus tan square theta. ये फॉर्मूला भी साइन टू थीटा का ही होता है, यानी साइन टू थीटा अपने आप में दो दो फॉर्मूला रखता है। तो ये दोनों फॉर्मूला जो है हम लोग उसके बदले ये यूज कर सकते हैं। पर आप सोचोगे कि सर ये अचानक टैन में कैसे कन्वर्ट हो गया, कैसे? तो देखो कर सकते हैं। अगर मैं आपको बताऊं इसी फॉर्मूले से, देखो बेसिकली साइन टू थीटा का जो बेसिक फॉर्मूला ये आपको पता है कहाँ से आया, two sine theta into cos theta, ठीक है। ध्यान से देखना, अभी अगर मैं समझो यहाँ पर टेन लाना चाहता हूँ तो टेन क्या होता है बेसिक पता है ना आपको, टेन थीटा होता है sine theta upon cos theta, ठीक है। ये बेसिक फॉर्मूला होता है, साइन अपॉन कॉस टेन होता है। यानी ये जो साइन है अगर इसके अपॉन में कॉस आ जाए तो फिर टेन थीटा आ जाएगा, और साइन को हम टेन में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर एक ट्रिक यूज करता हूँ मैं। देखो फर्स्ट आइडेंटिटी, फर्स्ट आइडेंटिटी क्या था आपको पता है, हाँ, ये two sine theta cos theta को समझो मैं वन से डिवाइड करता हूँ, कर सकते हैं ना, जिसका अपॉन नहीं होता, जैसे टू, टू का अपॉन कुछ नहीं है तो वन होता है, तो इसको अगर मैं वन से डिवाइड करता हूँ तो वैल्यू तो वही है, कुछ नहीं है अपॉन में तो वन है, जिसका कोई नहीं उसका एक होता है, सबका मालिक एक। अब ये जो वन होता है इसको अगर मैं बताऊं तो पहला जो आइडेंटिटी है क्या था, sine square theta plus cos square theta, ये भी वन होता है, sine square theta plus cos square theta one होता है। तो मैं वन की जगह पर ये रख सकता हूँ। क्यों रख रहा हूँ भाई, अरे मुझे ये फॉर्मूला कहाँ से है ना वो बता रहा हूँ आपको। अच्छा, तो आपको क्या करना है, बस सीखना है कि कैसे हम एक फॉर्मूले से दूसरा फॉर्मूला ला सकते हैं, ठीक है। अब देखो आप क्या कर सकते हैं हम लोग कि यहाँ पर लाना क्या है, देखो वन और यहाँ टेन स्क्वायर, तो हम कैसे कर सकते हैं कि मैं यहाँ पर कॉस कॉस स्क्वायर थीटा से अगर डिवाइड कर दूँ, कैसे, देखो टू साइन थीटा और कॉस थीटा, इसको मैं अगर कॉस स्क्वायर थीटा से डिवाइड कर दूँ। अब आप बोलोगे अरे कॉस स्क्वायर से ही क्यों किया, कॉस स्क्वायर से ही क्यों किया, अगर आप बोलोगे तो मैं आपको बताऊंगा कि देखो यहाँ पर मुझे टेन चाहिए और नीचे भी टेन चाहिए, और टेन क्या होता है साइन अपॉन कॉस, अपॉन में कॉस आना चाहिए, और यहाँ पर टेन स्क्वायर चाहिए, कॉस स्क्वायर ऑलरेडी है, कॉस स्क्वायर कॉस स्क्वायर अगर कैंसिल हो गया वन आ जाएगा, sine square upon cos square tan square आ जाएगा, और बीच में प्लस, तो वन प्लस टेन स्क्वायर आ गया। यहाँ पर देखो ये कॉस से एक कॉस कैंसिल हो गया तो क्या आ जाएगा, देखो ये टू ऑलरेडी है, साइन अपॉन कॉस, देखो कॉस स्क्वायर था ना, एक कॉस बच गया, sine upon cos tan theta upon, यहाँ पर देखो इसको स्प्लिट करो, sine square upon cos square, cos square दोनों के नीचे जाएगा, sine square upon cos square tan square theta plus, और cos square upon cos square cancel हो गया तो वन, तो आगे देखो टू टेन थीटा आया, फिर वन प्लस टेन स्क्वायर, आगे पीछे प्लस में चलता है। तो देखा आपने कैसे साइन टू थीटा का फॉर्मूला ये भी आ सकता है बड़े आसानी से, थोड़ा टाइम लग रहा है, देखो मुझे अच्छे से सिखाना है, ऐसा नहीं कि हवा में आपको कुछ भी बता दिया कि ये फॉर्मूला याद कर लो बस सीखो <laughs> मतलब एप्लीकेशन समझ में आएगा ना, तो आप खुद से भी क्रिएटिविटी लगा सकते हो, ऐसे ही नहीं कि सब जो भास्कराचार्य थे, रामानुजन थे, आर्यभट्ट थे, समझ में आ रहा है, आप भी बन सकते हो। न्यूटन ने देखा था, ग्रेविटी निकाला न्यूटन ने, क्या निकाला, एप्पल गिरा। आप बैठे होते पेड़ के नीचे, न्यूटन के बदले क्या करते, एप्पल गिरा उसको तुरंत खा लेते, बराबर। लेकिन न्यूटन ने सोचा कि ये एप्पल गिरा तो नीचे ही क्यों गिरा, एंड उसके बाद उसने खोज कर दी कि भाई कोई भी चीज़ ऊपर से नीचे ही गिरती है, ज़मीन के अंदर ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन होता है या फोर्स होता है। तो उसी तरह से अगर हम कुछ सोचेंगे तो हम भी अपने आप में कोई एक रिसर्चर बन सकते हैं, किसी नई चीज़ की खोज कर सकते हैं। हमारे आसपास चीज़ें सब होती हैं पर उसमें एनालिसिस करने की ज़रूरत है। कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। तो ये देखो अभी मैं यहाँ पर ये बताना चाहता हूँ कि मैं double angles and half angles की बात कर रहा हूँ। डबल एंगल है ना, हाफ एंगल। तो अगर आप डबल एंगल का फॉर्मूला याद कर लेते हो ना तो आपको समझो ऑटोमेटिक हाफ एंगल का फॉर्मूला याद हो गया। अभी मैं एक काम करता हूँ, पहले डबल एंगल सारी बता दूंगा एंड उसी के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि हाफ एंगल्स कैसे याद रखना है। अभी कॉस टू थीटा की बात करते हैं। कॉस टू थीटा, कॉस टू थीटा देखो साइन टू थीटा ना ये बहुत ही मतलब अच्छा है, इसमें एक छोटा फॉर्मूला है two sine theta into cos theta related और एक टेन से रिलेटेड है। पर कॉस टू थीटा ना इसके मल्टीपल फॉर्मूले होते हैं। कभी कॉस टू थीटा जो है, जैसे बात करते हैं यहाँ पर कॉस टू थीटा का बेसिक फॉर्मूला होता है cos square theta minus sine square theta. अब फिर वही बात कि आया कहाँ से, कैसे ला रहे हो सब, अरे आपको याद करना है, आप इलेवेंथ और में याद कर चुके हो, ट्वेल्थ में आए हो, लेकिन फिर भी अगर किसी के दिमाग में आए कि नहीं सर बता दो ये कैसे आ रहा है, तो बस वही जैसे ये आया था साइन टू थीटा, यहाँ से two into sine theta cos theta कैसे आया, बिल्कुल उसी तरीके से आया। कैसे, देखो cos cos A plus B का फॉर्मूला याद है क्या था, कॉस ए प्लस बी। अगर कॉस होता तो हम क्या करते हैं कि दोनों कॉस एक साथ रखते हैं, कॉस ए कॉस बी और sine A sine B, sine वाले को एक साथ रखते हैं, याद है ना। अगर यहाँ साइन होता तो पहले साइन फिर कॉस, फिर कॉस फिर साइन, ऐसे लेते थे। और कॉस में क्या करते हैं, प्लस है तो माइनस लेते हैं और माइनस होगा तो प्लस लेते हैं, याद आ रहा है। साइन में क्या करते हैं, प्लस होगा तो प्लस लेते हैं, माइनस में तो पिछला लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट था, याद रखो। मैंने क्या किया, अब ये कॉस टू थीटा है ना, तो कॉस ए प्लस बी का फॉर्मूला यूज़ किया। अगर समझो यहाँ पर टू थीटा है, टू थीटा को मैं ऐसे लिख दूँ ए प्लस बी की जगह थीटा प्लस थीटा, ओके। तो यहाँ पर ए और बी जो है, ये ए बी ए बी सबको सबको मैं समझो थीटा ले रहा हूँ, theta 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 theta, तो क्या हो गया cos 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 square theta, sine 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 square theta, आया ना फॉर्मूला। तो हर एक फॉर्मूला कैसे हवा से नहीं आया, वो एक दूसरे से रिलेटेड है सब, ठीक है। तो ये आ गया। अब इसी के और फॉर्मूले होते हैं, जैसे two cos square theta minus one, कहाँ से आ रहा है, इसी को चलो यहाँ पर करते हैं। अगर मैं इसको ऐसे कर दूँ cos square theta minus sine square theta, क्या होता है देखो बेसिक फॉर्मूला ये है ना, sine square theta plus cos square theta is equal to one. अगर मैं बोलूँ यहाँ से साइन स्क्वायर के लिए फॉर्मूला बनाओ तो कॉस स्क्वायर वहाँ गया, क्या हो जाएगा one minus cos square theta, समझ में आया। तो क्या हो जाएगा, ये देखो ये माइनस माइनस, ये ब्रैकेट ओपन करेंगे, minus minus plus cos square और प्लस कॉस स्क्वायर, तो टू कॉस स्क्वायर थीटा और ये माइनस वन। अब ज़्यादा एक एक स्टेप नहीं बढ़ाना है, हम लोग MHT-CET के लेक्चर्स देख रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप से मतलब नहीं है, ऐसा नहीं कि सब सम्स एक एक स्टेप करो, तो डायरेक्ट स्टेप भी आप कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर देखो मैंने डायरेक्ट स्टेप किया कॉस स्क्वायर और ये minus minus plus cos square cos square two times cos square theta और ये माइनस वन, तो ये आ गया देखो फॉर्मूला। अब किसी को लगेगा कि और भी कोई फॉर्मूला, यस चलो इसको one minus two sine square theta, तो ये भी डिराइव हो सकता है, यस इससे डिराइव होगा। देखो अगर ये कॉस टू थीटा है, आपको कॉस स्क्वायर थीटा के टर्म में चाहिए तो इसका ये फॉर्मूला यूज़ करो, अगर आपको सिर्फ साइन स्क्वायर थीटा के टर्म में चाहिए तो ये फॉर्मूला यूज़ करो, अगर कॉस और साइन दोनों की वैल्यू पता है तो सीधा ये फॉर्मूला यूज़ कर सकते हो, समझ में आ रहा है। और एक फॉर्मूला होता है कि one minus tan square theta upon one plus tan square theta, समझ में आ रहा है। तो ये फॉर्मूला भी कॉस टू थीटा का है, जैसे कि साइन का टेन के टर्म में ये फॉर्मूला है, sine two theta in terms of tan ये फॉर्मूला है, वैसे ही कॉस टू थीटा का टेन के टर्म में ये फॉर्मूला है। तो यहाँ कॉस टू थीटा के कितने फॉर्मूले हो गए, फोर, साइन टू थीटा के दो फॉर्मूले हो गए। अच्छा जैसे मैंने ये निकाला ना cos ये cos square minus sine square theta से ये किया। तो इसी तरह से चाहिए तो आप ऐसे भी कर सकते हो ना, अगर ये फॉर्मूला चाहिए तो कैसे कर सकते हो। देखो ये कॉस स्क्वायर थीटा है, अभी मुझे साइन के टर्म में चाहिए तो कॉस स्क्वायर को चेंज करो। कॉस क्या होता है, one minus sine square theta, देखो यही है ना कॉस स्क्वायर, तो साइन ही आ गया वन माइनस साइन स्क्वायर, और ऑलरेडी साइन स्क्वायर थीटा है, सो क्या हो जाएगा one minus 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 sine square sine square, तो two sine square theta, one minus two sine square theta आ गया। समझ में आ रहा है। अब देखो ये वाला तो आ चुका है, अब ये जो one minus tan square theta upon one plus tan square theta है, ये ये कहाँ से आ रहा है। जैसे यहाँ देखो साइन टू थीटा से ये आ गया था, वैसे इससे भी सेम टेक्निक जैसे मैंने ये प्रूफ करके बताया था वैसे ही आप कर सकते हो। चलो यहीं पर प्रूफ करके देखते हैं, जो ये आया था कॉस स्क्वायर थीटा माइनस, देखो कॉस टू थीटा क्या होता है, ये cos square minus sine square, okay. अब उससे ये कैसे आ रहा है, देखो बेसिकली आप क्या करो, इसको ना वन, इसका अपॉन कुछ नहीं है तो वन है, किसी का डिनोमिनेटर में कुछ नहीं है तो वन है, तो वन समझो वन है, और वन को हम लिख सकते हैं cos square theta plus sine square theta, या तो ऐसे समझो sine square plus cos square, plus है तो आगे पीछे कर सकते हो। अब समझो कि कॉस स्क्वायर से मैं डिवाइड कर देता हूँ दोनों को, कॉस स्क्वायर थीटा से न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर को डिवाइड कर दिया, तो होगा क्या बेसिकली ये कॉस स्क्वायर थीटा दोनों के नीचे जाएगा, कॉस स्क्वायर कॉस स्क्वायर कट जाएगा one, sine square upon cos square क्या हो गया tan square theta upon cos square के नीचे कॉस स्क्वायर आएगा तो वन प्लस और साइन स्क्वायर के नीचे cos square tan square theta. अब देखो क्या आया, one minus tan square theta upon one plus tan square theta. तो ये क्या था, साइन टू थीटा और कॉस टू थीटा का फॉर्मूला था। समझ में आ रहा है। तो ये सारे कंसेप्ट है डबल एंगल के। अभी साइन और कॉस का तो आपने सीख लिया, बट टेन थीटा भी है ना, टेन थीटा के लिए भी बताया क्या है, टेन टू थीटा। तो देखो जैसे कि साइन टू थीटा का फॉर्मूला है ना, बिल्कुल ये जो साइन टू थीटा का फॉर्मूला है ना, उसी तरीके से टेन टू थीटा का भी फॉर्मूला होता है। कैसे होता है देखो, यहाँ पर जो ये सेम फॉर्मूला है two times tan theta upon, ये क्या था वन प्लस है ना, सिर्फ प्लस को माइनस कर देना, one minus tan square theta, ये टेन टू थीटा का फॉर्मूला आ गया। बिल्कुल ध्यान से देखो, साइन टू थीटा का फॉर्मूला होता है two tan theta upon one plus tan square theta, और अगर इस प्लस की जगह पर मैं माइनस कर दूं तो ये हो जाएगा one minus tan square theta, और फॉर्मूला ऊपर न्यूमरेटर में टू टेन थीटा ही है, सिर्फ एक प्लस और माइनस का फर्क है। अगर यहाँ पर प्लस है तो आप साइन टू थीटा लोगे और यहाँ माइनस है तो टेन टू थीटा लोगे। कहाँ से आया? अरे कहाँ से क्या आया, बेसिक। देखो सीधी सी बात है, टेन क्या होता है, समझो टेन टू थीटा है, टेन होता है sine two theta upon cos two theta, basic. हाँ, टेन क्या होता है sine upon cos. Sine two theta का फॉर्मूला क्या है ये देखो, two tan theta upon one plus tan square theta.
कॉस टू थीटा का फॉर्मूला क्या है, देखो ये one minus tan square theta upon one plus tan square theta. Okay, ये क्या था, ये साइन टू थीटा का फॉर्मूला, देखो ये रहा, और ये कॉस टू थीटा का फॉर्मूला। तो इसमें से वन प्लस टेन स्क्वायर दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, फाइनली क्या बचेगा, two tan theta upon one minus tan square theta. देखो आ गया two tan theta upon one minus tan square theta, बड़ी आसानी से आया ना। दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं आप। दूसरा तरीका क्या था, जैसे ये था देखो टेन ए प्लस बी, याद आ रहा है क्या था, टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला पीछे जो लास्ट लेक्चर में देखे थे, sum of two angles and their trigonometric functions, tan A plus tan B, याद आ रहा है ये formula, upon one minus tan A into tan B, ये एक फॉर्मूला था लास्ट लेक्चर में देखे थे हमने। तो अगर समझो यहाँ पर ये जो टेन टू थीटा है, टेन टू थीटा को मैं ऐसे कर दूँ थीटा प्लस थीटा, अगर ऐसे कर दूँ तो जहाँ भी ए और बी है सब थीटा हो जाएगा। बिल्कुल देखो अभी पिछले जो प्रूफ मैंने बताए थे उसी तरह से सब जो है ये थीटा और थीटा हो गया, तो ये हो गया ना tan theta plus tan theta two times tan theta और one minus tan into tan tan square theta. देखो यही फॉर्मूला आ गया, मतलब आप कैसे भी ला सकते हो। तो ये जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ इसमें मैंने बेसिकली आपको क्या बताया कि साइन टू थीटा का फॉर्मूला बताया यहाँ पर, ओके, और कॉस टू थीटा का फॉर्मूला बताया और टेन टू थीटा का फॉर्मूला बताया। ये चाहता मैं तो एक मिनट में बता देता था, लेकिन मैं क्यों इतना टाइम लेके आपको बता रहा हूँ कि आपको मुझे सिर्फ पढ़ाना नहीं है, सिखाना है कि किस तरह से चीज़ें होती है, एक फॉर्मूला से दूसरा फॉर्मूला कैसे आता है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। एक बार आपके दिमाग में आ गया ना कि किस तरह से हम एक फॉर्मूले से दूसरा फॉर्मूला ला सकते हैं, तो वैसे ही अगर वैल्यू चेंज होगी ना तो कोई भी वैल्यू दे दो आप उसका आंसर निकाल लोगे, और भी परफेक्ट आंसर। और आपका एम यही होना चाहिए कि मेरे पास चार ऑप्शन है, चारों में से जो परफेक्ट है वही मुझे लाना है, तभी आप जो है क्रैक कर पाओगे कोई भी एग्जाम, ठीक है। तो यहाँ पर ये डबल एंगल फॉर्मूले हो चुके हैं आपके सामने। तो अभी यहाँ पर मैं क्या करता हूँ कि इन चीज़ों को मिटाता हूँ जो मैंने आपको एक्सप्लेन की थी, ठीक है, एक्सप्लेन की थी, इन चीज़ों को मिटाता हूँ, ओके। अभी मेरे साथ जब एमसीक्यू की प्रैक्टिस होगी आपकी, अगर आपने मेरा ये पूरा लेक्चर देखा होगा तो मुझे पूरा यकीन है कि आप लाइव लेक्चर्स मेरे होंगे जो एमसीक्यू के, उसमें धकाधक आंसर दोगे, ठीक है। अच्छा, अभी ये समझो कि मैं हाफ एंगल्स की बात करता हूँ, उसके पहले साइन कॉस टेन हो चुका है, साइन कॉस टेन, लेकिन आपको मालूम है कि छह ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शंस होते हैं, साइन का भाई कोसेक, कॉस का भाई सेक और टेन का भाई कॉट। तो अभी क्या करना है कि अगर आपको ये तीनों याद हुए तो उनको करने की जरूरत नहीं है, आप कभी भी इंटरचेंज कर सकते हो। जैसे कोसेक टू थीटा दिया है तो उसको one upon sine two theta करो और फिर one upon sine two theta की साइन टू थीटा की जगह पर टू थीटा की जगह पर ये फॉर्मूला रख सकते हो। तो कभी भी हम लोग क्या करेंगे, बेसिकली साइन कॉस और टेन के फॉर्मूले याद रखने की कोशिश करेंगे। अभी मैंने ये सारे फॉर्मूले जो बताए सबके प्रूफ भी बताए, वो सिर्फ सीखने के लिए, समझने के लिए, लेकिन आप हमेशा याद रखो कि ये फॉर्मूले याद रखो, इसका ये दोनों फॉर्मूला याद रखो, इसका ये बेस, ये तीनों फॉर्मूला याद रखना है और टेन वाला भी, और टेन का ये फॉर्मूला याद रखना है।
अभी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हाफ एंगल मतलब क्या। तो अगर समझो हाफ एंगल मतलब क्या, समझो साइन यहाँ पर ये टू थीटा था, अगर ये टू थीटा का समझो कि मैं हाफ कर दूँ तो वन थीटा होगा, टू का हाफ वन, तो टू टाइम थीटा का हाफ वन थीटा। तो क्या होगा, इसी फॉर्मूले को टू थीटा के बदले अगर थीटा लेते हैं, हाफ एंगल करते हैं, तो ये जो थीटा है वो भी हाफ एंगल हो जाएगा। मतलब क्या कि ये जो बाहर टू है, फॉर्मूला वही रहेगा, टू इंटू साइन थीटा, तो साइन ये थीटा है वो थीटा बाई टू हो गया, फिर कॉस थीटा ये हो गया कॉस थीटा बाई टू, ठीक है। तो यहाँ पर अगर टू थीटा है, अगर इसका हाफ एंगल करते हैं हम, हाफ एंगल, तो टू थीटा का हाफ थीटा, तो यहाँ पर भी दोनों एंगल्स को सिर्फ हाफ करना है, फॉर्मूला वही रहेगा। तो अभी इसी के अंदर मैं चेंज करता हूँ। अगर आपको डबल एंगल फॉर्मूले याद हो गए ना तो सारे हाफ एंगल फॉर्मूले याद हो गए। देखो formula remains the same, formula same है, खाली जहाँ पर भी थीटा था थीटा थीटा बाई टू हो गया, और जहाँ पर टू थीटा था वहाँ पर थीटा हो गया। देखो हाँ, अब ये पहले तो आप स्क्रीनशॉट ले लो, और आपने नोटबुक बनाई है कि नहीं बनाई है? नोटबुक बनाना है भाई मेरे, ये सारा लिखना है, एक जगह पे आपके पास होना चाहिए। डिटेल सीरीज में सब कुछ करा रहा हूँ, लाइन से सब मिलेगा, पूरे टॉपिक्स मिलेंगे। ओके, अभी थोड़ा सा टाइम टेबल में कम लेक्चर्स है, धीरे धीरे रेगुलर लेक्चर्स आएंगे, लेकिन आप भी जरा एडजस्ट हो जाओ बैच में, मैं भी आपके साथ एडजस्ट हो जाता हूँ और फटाफट लेक्चर दूंगा, ज़्यादा ज़्यादा कंटेंट आएगा। तब तक आपका ट्वेल्थ का भी तो प्रेशर है, तो जल्दी से जल्दी जिनका लैगिंग चालू है, ट्वेल्थ का भी नहीं हुआ, पूरा कंप्लीट करो। और हमने जस्ट इनिशिएट किया है, धीरे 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 हम लेक्चर्स बढ़ाने वाले हैं आप लोगों के साथ। ओके, तो स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, इसी के अंदर मैं रफ कर रहा हूँ। ये जो डबल एंगल फॉर्मूले थे, अब लिया ना स्क्रीनशॉट, चलो लिखते भी जाना है। ये जो डबल एंगल फॉर्मूले थे, इसी के अंदर मैं क्या करता हूँ, सिर्फ ये टू को मिटाता हूँ, ये हो जाएगा theta by two, theta by two हो गया। जहाँ भी टू थीटा था थीटा करना है, और थीटा था तो थीटा बाई टू करना है। यहाँ पर थीटा है तो मैं इसको कर दूंगा थीटा बाई टू, ये टेन है, ओके, और ये थीटा है थीटा बाई टू, जहाँ भी theta theta by two, cos two theta का समझो थीटा हो गया हाफ एंगल, तो ये theta by two, theta by two, समझे, ये भी theta by two, theta by two, theta by two, theta by two, इसको ब्रैकेट रख सकते हो आप एंगल को, जहाँ भी एंगल डाल रहे हो थीटा बाई टू एंगल में है। ओके, फिर यहाँ पर भी है, अगर ये टेन टू थीटा का थीटा हुआ हाफ एंगल, तो ये हो गया theta by two, theta by two, अरे यहाँ पर टू टेन थीटा, हाँ बराबर, ये थीटा बाई टू, तो इस तरह से है, तो याद रखना है आपको। ओके, अच्छा एक बात यहाँ पर मैंने आपको पहले डबल एंगल बताया एंड उसी के आधार पे मैंने बताया कि हाफ एंगल, अगर आपको डबल एंगल याद है तो हाफ एंगल भी याद होगा। एक जो बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं बार बार, वो आपको याद रखना है ट्रिक क्या, कि कभी भी साइन टू थीटा और टेन टू थीटा, टू थीटा वाले में कंपेयर कर रहे हैं। साइन होगा टेन के टर्म में तो यहाँ प्लस रहता है और टेन होगा तो यहाँ माइनस होता है। दोनों का फॉर्मूला लगभग सेम ही है, देखो सिर्फ प्लस माइनस का डिफरेंस है, ये याद रखना है। तो यहाँ पर हमने कवर कर लिया डबल एंगल और यहाँ पर यह है हाफ एंगल। चलो अभी आपको ट्रिपल एंगल बताता हूँ। ट्रिपल एंगल फॉर्मूले देखो, फिर से ट्रिपल एंगल फॉर्मूले में बेसिकली हम वही करेंगे, sine three theta, cos three theta और टेन थ्री थीटा। यानी अभी हम जो डबल एंगल फॉर्मूले कर रहे थे वहाँ पर टू थीटा था, अब वही समझो थ्री थीटा आ गया, तो क्या करना। तो फॉर्मूला बहुत आसान है, पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि फॉर्मूला इसका है क्या और उसको लिखना कैसे या याद कैसे करना है, एंड फिर मैं इसका प्रूफ भी बताऊंगा कि किस तरह से आप ये फॉर्मूला आ कहाँ से रहा है वो देखेंगे। तो साइन थ्री थीटा की बात करेंगे तो आपको क्या करना है, देखो यहाँ पर एक रूल बताता हूँ, थर्टी फोर साइन थ्री थीटा के लिए और कॉस थ्री थीटा के लिए होता है फोर्टी थ्री, इस तरह से थर्टी फोर और फोर्टी थ्री याद रखो। साइन के फॉर्मूले में सिर्फ साइन ही आएगा, आप साइन थीटा और माइनस साइन थीटा ऐसे लिख दो। कॉस थ्री थीटा करना है तो cos theta minus cos theta लिख दो। समझ में आ रहा है क्या करना है, फॉर्मूला कैसे बनेगा याद रखना वो बता रहा हूँ, फिर वो कहाँ से आ रहा है वो भी बता दूंगा। साइन थ्री थीटा में क्या करोगे, दोनों में साइन रखो, बीच में माइनस रखो। थर्टी फोर है मतलब पहले थ्री रखो साइन के साथ, दूसरे साइन के यहाँ माइनस है, दूसरे साइन के साथ फोर रखो। समझ में आ रहा है। कॉस थ्री थीटा में दोनों कॉस रखा फोर्टी थ्री, तो पहले वाले कॉस के साथ फोर रखो और दूसरे वाले कॉस के साथ थ्री रखो, इस तरह से, बीच में क्या है ये माइनस है। अब क्या करना है, ये दोनों फॉर्मूले में याद रखना है कि जिसके पास फोर है, जिसके पास फोर है, देखो यहाँ फोर इसके पास है, उसको क्यूब देना है, फोर साइन क्यूब। जो ऑलरेडी थ्री से मल्टीप्लाई है उसको क्यूब नहीं करना, जिसके पास फोर है उसको क्यूब करना। इन दोनों में देखो फोर किसके पास है, ये कॉस थीटा के पास फोर है, इसको क्यूब कर देना। फॉर्मूला क्या बन गया, sine three theta is equal to three sine theta minus four sine cube theta. Thirty four formula इसको हम बोलेंगे cos three theta is equal to four cos cube theta minus three cos theta. तो ये ट्रिक है। कॉस थ्री थीटा के फॉर्मूले में दोनों वैल्यू कॉस रहेगी, बीच में माइनस। साइन थ्री थीटा के फॉर्मूले में दोनों वैल्यू साइन होगा, बीच में माइनस। साइन में थर्टी फोर आता है यानी पहले थ्री बाद में फोर। कॉस में फोर्टी थ्री आता है, पहले फोर बाद में थ्री। जिसके पास फोर है उसका क्यूब करना। तो ये एक ट्रिक है फॉर्मूला लिखने का। अगर आपने फॉर्मूला को रट्टा नहीं मारा और ये सारी चीज़ें जो मैंने बताई उतना आपको पता है, तो आप अगर फॉर्मूला भूल भी गए तो ये जो ट्रिक है उससे आप लिख लोगे। ठीक है, कैसे आ रहा है वो प्रूफ भी करके बताऊंगा मैं आपको। अगर कभी भूल गए, भूलोगे तो नहीं, अगर भूल गए तो ये ट्रिक से करना, ये प्रूफ वगैरह की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन क्या मैं सिखाना चाहता हूँ कि एक फार्मूला कैसे हम डिराइव भी कर सकते हैं। अगर इस फॉर्मूले के बदले दूसरा भी कुछ दे दिया जाए तो कैसे हम उसका आंसर ला सकते हैं, वो बहुत ज़रूरी है। टेन थ्री थीटा में क्या करोगे, देखो यहाँ पर टेन थ्री थीटा में आप सबसे पहले करो टेन थीटा माइनस टेन थीटा कर दो, ठीक है, इस तरह से। और फिर यहाँ पर वन माइनस वन माइनस यहाँ पर टेन स्क्वायर थीटा कर दो। यहाँ पर क्या करना है कि ये जो टेन थीटा है ना, इसके पहले थ्री लिखो और ये जो टेन है इसका क्यूब में थ्री लिखो, three tan theta minus tan cube theta, इस तरह से। और अपॉन में क्या करो, वन माइनस ये जो थ्री टेन थीटा है ना वो यहाँ आएगा, थ्री टेन थीटा और टेन के साथ स्क्वायर आ जाएगा यहाँ पर। ये थोड़ा सा अलग है, इसको याद रखो। टेन थ्री थीटा क्या करना है, दो बार टेन, जैसे साइन के लिए दो बार साइन लिखा, कॉस के लिए दो बार कॉस लिखा, टेन के लिए क्या करो, दो बार टेन लिखो और यहाँ थर्टी फोर या फोर्टी थ्री नहीं आएगा, यहाँ पर पहले टेन के साथ में थ्री दे दो, दूसरे टेन के ऊपर थ्री दे दो, यानी क्यूब दे दो। एंड अपॉन में क्या करना है, वन माइनस ये जो है वही लिखना है, पहला वाला थ्री टेन थीटा और इस टेन को स्क्वायर कर दो। तो ये याद रखने की ट्रिक है। अब इन फॉर्मूलेस को, ये जो भी तीनों फॉर्मूले हैं, ठीक है, याद रखने की ट्रिक तो आपने देख ली, लेकिन अगर कभी थ्री थीटा के बदले कुछ आ गया फाइव थीटा सिक्स थीटा, उसका कुछ आंसर है और बोला गया कि कौन सा परफेक्ट आंसर है, तो कैसे करेंगे, या तो यही फॉर्मूला है तो कैसे लाएंगे। तो अभी आपने देखा साइन टू थीटा था तो मैंने कैसे प्रूफ किया था, कॉस टू थीटा को भी वैसे प्रूफ किया था, तो इसको भी वैसे ही प्रूफ कर दे। चलो एक मैं करके दिखाता हूँ, बाकी आप खुद से प्रैक्टिस करना, ओके, सिर्फ सीखना है हमें। साइन थ्री थीटा, तो इसको देखो हमने जो ये सीखा था, देखो सम और डिफरेंस, थ्री थीटा को मैं ऐसे कर सकता हूँ two theta plus one theta three theta. अब यहाँ पर जो पहले के बेसिक फॉर्मूले थे साइन ए प्लस बी, याद आ रहा है क्या था, साइन ए, ए मतलब two theta into cos B यानी theta plus cos A two theta into sine theta, मतलब ए और बी है समझो, टू थीटा और थीटा, एक्सपांड कर दिया। मुझे तो ये लाना था, ये क्या आ गया करते। यहाँ पर देखो अभी जो साइन थ्री थीटा का फॉर्मूला हम एक्सपांड कर रहे हैं, आंसर हमें साइन में चाहिए, आंसर साइन में चाहिए, तो जहां भी साइन है वो ठीक है, जो कॉस है उसको रिप्लेस कर दो, कॉस थीटा को हमें रिप्लेस करना पड़ेगा। तो उसको रिप्लेस करने के पहले देखो यहाँ साइन टू थीटा है, इसका फॉर्मूला अभी अभी मैंने सिखाया था डबल एंगल में, two sine theta into cos theta होता है, और ये कॉस थीटा पहले से है, ये कॉस थीटा जो है अभी यहाँ पर कॉस टू थीटा, यहाँ चाहिए ही नहीं कॉस टू थीटा, तो कॉस टू थीटा का फॉर्मूला साइन के टर्म में याद करो, क्या था साइन के टर्म में, one minus two sine square theta into sine theta. क्यों? क्योंकि मुझे सब कुछ साइन के टर्म में लाना ना, जहां भी कॉस दिखेगा उसको साइन में कन्वर्ट कर देना। अब बोलोगे यहाँ पर कॉस था उसको क्यों नहीं किया, रुको अभी इसमें से एक कॉस निकला, ये दोनों कॉस स्क्वायर हो जाएगा, two sine theta cos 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 square theta और प्लस, अब ये साइन का मल्टीप्लाई दोनों में करो, sine into one sine theta minus two sine square और sine two sine cube theta, ये आ गया।
अब आगे आगे क्या होगा देखो, ये टू साइन थीटा है, ओके, ये जो कॉस स्क्वायर है इसको भी हम कर सकते हैं one minus sine square theta, basic identity जो फर्स्ट था sine square theta plus cos square theta one, वहाँ से कॉस स्क्वायर को मैंने वन माइनस साइन स्क्वायर कर दिया और यहाँ पर पहले से जो है वो लिख दिया। ये मैं बता रहा हूँ कि फॉर्मूला कहाँ से, थोड़ा लेंथी हो रहा है फिर भी देखो, two sine theta into one, two sine theta, इसका मल्टीप्लाई इसमें करो, two sine theta into sine square theta minus two into sine cube theta हो गया, क्यों? क्योंकि ये साइन स्क्वायर और साइन मिलकर sine cube theta plus sine theta minus two sine cube theta. अब देखो ये दोनों क्यूब वाले हैं, उनको छोड़ के ये टू साइन थीटा और वन साइन थीटा मिलके हो गया three sine theta, minus minus है, दोनों माइनस है, ऐड कर दो टू साइन क्यूब और टू साइन क्यूब तो minus four sine cube theta. देखो आ गया three sine theta minus four sine cube theta, समझे? तो इस तरह से कोई भी ये फॉर्मूला आ रहा है तो इतना हमको प्रूफ करके दिखाना नहीं है कहीं भी, बट आपको सीखना है कि एक फॉर्मूले से दूसरा फॉर्मूला किस तरह से आ रहा है। आपको दिखाई दे रहा है ना पूरा? हाँ ठीक है, कट नहीं हो रहा है। तो इस तरह से साइन थ्री थीटा को मैंने आपको प्रूफ करके बताया यहाँ पर, ठीक है। अभी कॉस थ्री थीटा भी आप खुद से ऐसे प्रूफ करके देखना, क्या करना पड़ेगा, बिल्कुल ऐसे करना है, जहाँ साइन है वहाँ कॉस कर देना, साइन है कॉस टू थीटा थीटा, फिर कॉस ए प्लस बी का जो एक्सपेंशन होता है वो एक्सपेंशन करो, फिर जहाँ भी कॉस टू थीटा होगा उसका फॉर्मूला लिख देना, ओके। फिर इस तरह से सारी जगह पर कॉस लाने की कोशिश करना, तो फाइनली दोनों कॉस के टर्म में आ जाएगा। इस तरह से tan थ्री थीटा है तो इसको हम लोग tan थ्री थीटा को ऐसे लिख सकते हैं, two theta plus theta tan three theta, फिर ये हो जाएगा tan A plus B, tan A plus B का जो फॉर्मूला था यूज़ करना, अपॉन में था ना tan ए प्लस बी, तो वो फॉर्मूला यूज़ करना, ये भी आ जाएगा। तो ये आप क्या करो, ये तो चलो मैंने आपको सिखाया, याद क्या करना है, बस ये याद करना है, इतना याद रखो, ये तीनों फॉर्मूले याद रखो, कैसे थर्टी फोर, फोर्टी थ्री और tan थ्री थीटा। अगर ये सब याद रखते हो ना, जितने फॉर्मूले में बता रहा हूँ, double angle, half angle, triple angle, तो आप एकदम जीनियस बन जाओगे यार, मास्टर बन जाओगे, ट्री को बहुत ईजी लगेगा, कोई भी क्वेश्चन आएगा ना उसका परफेक्ट आंसर निकाल पाओगे, कंसेप्ट आना चाहिए, समझ में आ रहा है। तो अभी तक हमने बहुत सारे फॉर्मूले सीख लिए। सबसे पहले सम एंड डिफरेंस वाला देखा था, ये वाला जो फॉर्मूला था ना साइन ए प्लस बी वगैरह, अलाइड एंगल्स का पूरे कंसेप्ट मैंने आपको बताया। आज मल्टीपल एंगल्स में हमने double angle, triple angle, half angle सब देखा। अभी जो अगला कंसेप्ट है बहुत ही ज़बरदस्त है, इंपॉर्टेंट है, हाँ, हमको जो सीखना है ये ट्रिगो टू के अंदर फैक्टराइजेशन फॉर्मूले, डी फैक्टराइजेशन फॉर्मूले, तो इसके पहले के सारे कंसेप्ट है ना, आप ये सब लिखते रहो अच्छे से, ओके। ये अभी ये फॉर्मूला लिख लो और इसको याद भी करते रहो, और अपना खुद का एक चार्ट बनाना, फॉर्मूला का चार्ट, जितने भी फॉर्मूले मैंने बताए ना वो एक चार्ट बनाना। और मैं तो सजेस्ट करूंगा जहां तुम्हारा स्टडी का जो प्लेस है, अब सबका स्टडी रूम तो होगा नहीं अकेले का, मैं समझ सकता हूँ, जहाँ भी जिस भी कोने में घर के आप पढ़ते हो ना, वहाँ पर उस चार्ट को स्टिक कर देना दीवार पे। और बोलते हैं ना जैसे मंदिर होता है, तो ये जो चार्ट आपका ट्रिगो का मंदिर होना चाहिए, क्योंकि ये जो ट्रिगो है ना यार, इसके फॉर्मूलेज आपको बार बार यूज़ करने होंगे, बार बार। आप डिफ्रेंशिएशन यानी डेरिवेटिव कर रहे हो या इंटीग्रेशन कर रहे हो, ट्वेल्थ के चैप्टर्स कर रहे हो, तो मैक्सिमम प्लेस पर ना ये फॉर्मूले यूज़ होंगे। और हमें क्या होगा मालूम है कि ये फॉर्मूले में कंफ्यूजन होता है बार बार। अगर आप लोग कोई फॉर्मूला बार बार यूज़ करते हो ना तो यूज टू हो जाते हो, फिर वो फॉर्मूला याद रखने की जरूरत नहीं, ऑटोमेटिक याद हो जाता है। समझ में आ रहा है? तो ये फॉर्मूले जितने भी बता रहा हूँ ना, अभी और बताऊंगा मैं, उसका चार्ट बना के एक प्लेस पे चिटका दो अपने यहाँ पर कि दिखना चाहिए हमेशा। तो कभी भी कोई सम करते हो फॉर्मूला याद कर लेने का क्या है, हाँ ये एक बार मैच कर लेने का, परफेक्ट है ना, क्योंकि गलत नहीं सीखना ना, हमें सही सीखना हमेशा। ओके चलो इसको स्क्रीनशॉट ले लो, नोटबुक में लिखो, मैं आगे फैक्टराइजेशन फॉर्मूले सिखाता हूँ। अब आगे हम लोग फैक्टराइजेशन फॉर्मूले सीखेंगे। फैक्टराइजेशन फॉर्मूले क्या होता है, हम फैक्टर के फॉर्म में करते हैं। मतलब क्या है, देखो अभी तक आपने क्या देखा था, इस टाइप के क्वेश्चन देखे थे, sine of A plus B या तो माइनस या तो कॉस, दो एंगल से उनका सम या डिफरेंस है, उसका एक ट्रिगोनिक फंक्शन हम देख रहे थे। बट क्या होगा अगर कोई दो अलग अलग एंगल है सी और डी, और इनका समझो साइन सी और साइन डी है, बीच में प्लस है, या तो अगर एक दूसरा फॉर्मूले की बात करेंगे यही है, दोनों बीच में माइनस है, तो इसका फॉर्मूला क्या होगा, या तो ऐसा है कि दोनों भी कॉस हो, कॉस सी और कॉस डी, और बीच में प्लस हो, या तो ऐसा हो कि दोनों कॉस है और बीच में माइनस है। तो जब इस तरह के कुछ फॉर्मूले क्रिएट करने होंगे तो कैसे करोगे, एकदम अच्छे से देखो मैं बता रहा हूँ, मैं अच्छे से बता रहा हूँ कि आइडियाज़ बता रहा हूँ, ट्रिक्स बता रहा हूँ कि कैसे याद रखना है। ओके, फॉर्मूला कैसे क्रिएट करोगे, इसका फॉर्मूला होता क्या है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, यहाँ पर जो एंगल सी और डी मैंने दो एंगल लिया हुआ है, ठीक है, एक सी के साथ साइन है, डी के साथ साइन है, दोनों के बीच में प्लस है, sum of two trigonometric functions है, difference of two trigonometric functions है। तो यहाँ पर इसका फॉर्मूला मैं कुछ इस तरह से क्रिएट कर रहा हूँ जिसमें क्या होगा कि दोनों के बीच में जो प्लस है ना वो हट जाएगा और मल्टीप्लिकेशन आ जाएगा, मतलब फैक्टर्स के फॉर्म में हो जाएगा। इसको हम फैक्टराइजेशन बोलते हैं, या तो इसको ऐसे ही बोलेंगे to convert the sum of two trigonometric function into product of two trigonometric function, इस तरह से sine C plus sine D. अब करो क्या, देखो जितने भी फॉर्मूले हैं सबके आंसर में टू आता ही है, तो टू इंटू आपको लिख देना है, क्या लिखना है, टू इंटू। अब दोनों अगर साइन है और बीच में प्लस है तो आप यहाँ क्या करोगे, पहले साइन ले लो फिर कॉस ले लो, समझ में आया। अगर दोनों साइन है बीच में माइनस है तो ये जो कॉस है वो पहले लिख दो, साइन बाद में लिख दो, ठीक है। दोनों अगर कॉस है और बीच में प्लस है मतलब आंसर में भी दोनों कॉस ही रहेगा।
दोनों अगर कॉस से बीच में माइनस है मतलब आंसर में दोनों साइन लिखना पड़ेगा। तो याद रखना है आपको, यहाँ पर cos C minus cos D है तो बीच में माइनस आ गया, यहाँ पर क्या आ गया, अ, अरे यहाँ माइनस है तो दोनों साइन आ गए और प्लस है तो दोनों कॉस आ गए, बस ये ट्रिक है। अब इसके बीच में भरना क्या है वो देखो, यहाँ पर ये प्रोडक्ट है, मल्टीप्लाई है, मतलब इन दोनों का मल्टीप्लाई, एंगल्स की बात करेंगे तो क्या करना है दो तरीके से, ये दोनों जो सी और डी है ना, इनको क्या करना है कि सी और डी दोनों को प्लस करके हाफ करो और माइनस करके हाफ करो, ये दो एंगल्स हम यूज़ करेंगे। जैसे ये सी और डी है, पहले वाले ब्रैकेट में हमेशा सी प्लस डी करो डिवाइड बाई टू करो, और दूसरा जो दूसरा जो भी ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन होगा वहाँ सी माइनस डी करो अपॉन टू करो, समझ गए। यहाँ पर भी करोगे C plus D upon two या तो C minus D upon two, इस तरह से। ये है C plus D upon two, C minus D upon two. इसी तरह से यहाँ पर भी C plus D by two और यहाँ पर C minus D by two. But याद रखो कि जब भी दोनों कॉस कॉस और माइनस हो तो दोनों में साइन तो आएगा ही, और अगर इसी तरह से लिख रहे हो पहले C plus D by two बाद में C minus D by two, तो यहाँ एक माइनस देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हो कि नहीं यार ये माइनस वाला नहीं याद रखना, जैसे याद रखे थे वैसे याद रखना, तो इसको और दूसरे तरीके से कर सकते हो। दोनों साइन है तो साइन ही रखो, साइन इंटू साइन, और ये C plus D by two जो है वही रखो, और यहाँ पर सी माइनस डी को सिर्फ डी माइनस सी कर दो, ओके, जिससे वो माइनस बाहर आ जाएगा। तो यहाँ पर cos C minus cos D को दो तरीके से आप फॉर्मूला रिप्रेजेंट कर सकते हो। यहाँ पर आपने देखा फोर टाइप के फैक्टराइजेशन फॉर्मूले हैं, जिसमें दो अलग अलग ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शंस का अगर सम या तो डिफरेंस दिया होगा तो उसको किस तरह से हम फैक्टर्स के फॉर्म में ला सकते हैं, दो ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन के मल्टीपल के फॉर्म में ला सकते हैं। अभी इसी के साथ और भी मैं आपको बताना चाहूँगा कि डी फैक्टराइजेशन फॉर्मूला वो क्या होता है। डी फैक्टराइजेशन फॉर्मूला इसी का उल्टा है बिल्कुल। जैसे कि यहाँ पर दो अलग अलग ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शंस है, उनका प्लस करने पर, सम, सम करने पर दो अलग अलग ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शंस का प्रोडक्ट आता है। तो डी फैक्टराइजेशन फॉर्मूला क्या होता है कि अगर कोई दो ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शंस का प्रोडक्ट है तो उसको डी फैक्टराइज करोगे तो दो अलग अलग टर्म्स आने चाहिए, बीच में प्लस या माइनस आना चाहिए। तो बिल्कुल इसी से रिलेटेड है, उसको मैं बताना चाहूँगा आपको। तो चलो यहीं पर मैं बताता हूँ इसको, ताकि रिलेटेड रहेगा ना इसलिए। तो सबसे पहले आप देखोगे sine C plus sine D, इसका उल्टा करते हैं। सपोज मैं लेता हूँ यहाँ पर पहला, यहाँ पर जहाँ सी प्लस डी है ना अपॉन टू, उसको ए समझना, और c minus D by two है उसको बी समझना, ठीक है। ये एक है कंसेप्ट देखना। तो सपोज ये two sine two into sine A into cos B, A into cos B ये है समझो, या तो है two into cos into sine, two cos A into sine B, या तो two cos, two cos A into cos B, या तो ये समझो Two into sine A into sine B. इस तरह से अगर फोर अलग अलग डी फैक्टराइजेशन फॉर्मूले, फैक्टराइजेशन थे, डी फैक्टराइजेशन, यहाँ पर जो आंसर था उससे क्वेश्चन ला रहा हूं मैं, ये प्रोडक्ट के फॉर्म में है, इस फॉर्म में कैसे लाएंगे? तो करना क्या होगा, देखो सीधी सी बात है, जैसे two sine A cos B है, अगर साइन पहले है कॉस बाद में है, साइन पहले है कॉस बाद में, तो आंसर में दोनों साइन है, तो आप साइन ले लो, साइन और साइन, ओके, साइन पहले है तो बीच में प्लस लिख दो, ओके, साइन पहले है तो बीच में प्लस लिख दो। अब एंगल में क्या करना है, दोनों जो ए और बी है ना, तो ए प्लस बी कर देंगे और यहाँ पर ए माइनस बी, ओके, समझ में आ रहा है। जैसे ये सी प्लस डी और C minus D upon two था, तो ए प्लस बी और ए माइनस बी आ जाएगा, दोनों साइन कर दिया। यहाँ पर देखो कॉस पहले और साइन बाद में, कॉस पहले और साइन बाद में, तो ऐसे टाइम पर क्या होगा, दोनों साइन होगा बट आंसर माइनस होगा। तो यहाँ पर दोनों साइन है, दोनों साइन है बट बीच में माइनस है, और करेंगे क्या एंगल में, इन दोनों को ए और बी को प्लस कर देंगे और यहाँ पर ए और बी को माइनस कर देंगे। अगर समझो यहाँ पर दोनों कॉस है, two cos A cos B, बिल्कुल ये देखो two cos A cos B reverse, ये आंसर लाते समय दोनों कॉस होगा, दोनों कॉस, कॉस सी और प्लस कॉस डी यानी कॉस कॉस। अब सी और डी की जगह क्या लिखना मालूम है ना, यहाँ पर ए प्लस बी और ए माइनस बी लिखो, ओके, यहाँ पर उल्टा कर रहे हैं हम लोग। और समझो two sine A sine B है, ये वाला two sine A sine B, तो यहाँ पर देखोगे तो थोड़ा सा ये माइनस होने की वजह से थोड़ा चेंज करना पड़ेगा। टू साइन और साइन होगा तो cos C minus cos D होता है, तो cos C minus cos D होता है। यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो ए माइनस बी बाद में है ना वो पहले लिख देंगे। हर बार ए माइनस बी बाद में ले रहे थे, ए प्लस बी जो पहले रहे थे वो बाद में ले लेंगे। तो क्या सीखने मिला हमें, ये फैक्टराइजेशन फॉर्मूले फोर होते हैं, ओके, किस तरह से करना वो मैंने आपको बताया, याद रखना किस तरह से। और डी फैक्टराइजेशन फॉर्मूले ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, इसका उल्टा होता है, टू साइन इंटू कॉस तो sine C plus sine D आ जाएगा, टू कॉस इंटू साइन तो साइन माइनस साइन आ गया, टू कॉस इंटू कॉस तो कॉस प्लस कॉस आ गया, टू साइन इंटू साइन तो कॉस माइनस कॉस आ गया। यहाँ पर आपने देखा यहाँ जो सी और डी था, C plus D by two था, वो ए और C minus D by two B समझ लेंगे, तो ये सी जो है ए प्लस बी के फॉर्म में आ जाएगा, ये डी ए माइनस बी के फॉर्म में आ जाएगा। इस तरह से लास्ट में देखो यहाँ सब में पहले ए प्लस बी आ रहा है, बाद में ए माइनस बी आ रहा है, खाली लास्ट वाले में क्या हो रहा है कि जो ए माइनस बी लास्ट में आता था वो पहले आ रहा है, ए प्लस बी बाद में आ रहा है, ओके, प्लस माइनस का जो ट्रिक है बिल्कुल वैसा ही है। तो ये हो गया फैक्टराइजेशन फॉर्मूले और डी फैक्टराइजेशन फॉर्मूले। इसको अगर प्रूफ करने की बात करेंगे तो काफ़ी प्रूफ भी कर सकते हैं, पुराने जितने फॉर्मूले थे उनका यूज़ करके, बट वो काफ़ी लंबा चौड़ा हो जाएगा। यहाँ पर हम लोग समरी सीख रहे हैं, आप चाहिए तो खुद से ट्राई करना, लेकिन अगर आप सिर्फ इतना फॉर्मूला याद रखते हैं और इसको किस तरह से बनाया जाए ये ट्रिक याद रखते हैं।
तो कोई प्रॉब्लम, प्रॉब्लम नहीं है। एक, इसका अप्लाई कैसे करेंगे वो देखो, यहाँ पर अगर सी और डी के बदले कोई वैल्यूज आती है तो उसका आंसर कैसे निकालना। सपोज आपको यहाँ पर दिया है कि साइन 40 प्लस साइन 30 और इसके नीचे ये बोला गया है answer how much, A B C D, चार ऑप्शन है, तो आपको बताना है कि चारों में से कौन सा राइट है। सो एट that time आप क्या करोगे, इसके लिए ये फॉर्मूला यूज करोगे sine C plus sine D, and rough में करना फटाफट, इसका वैल्यू निकालेंगे। कैसे निकालेंगे देखो शॉर्ट में, two into two into sine C plus D by two, C plus D मतलब forty plus thirty, seventy by two तो thirty five into cos C minus D, C minus D मतलब forty minus thirty, ten, ten upon two five, तो ये क्या आ गया कॉस फाइव, तो ये इसका आंसर है। समझ में आ रहा है? तो इस तरह से ये फॉर्मूले यूज़ करके हम कोई वैल्यू निकाल सकते हैं। अब मैच करोगे ए बी सी डी में से ये आंसर है क्या, अगर ये मिलता जुलता नहीं रहेगा तो इसी को मॉडिफाई करके कोई और आंसर भी होगा, इसी में और कोई फॉर्मूला, तो जो आंसर आता है उससे मैच करना है। समझ में आया? तो इस तरह से जितने भी फॉर्मूले मैं सिखा रहा हूँ उसको यूज़ करना है। फैक्टराइजेशन फॉर्मूले हो गए, डी फैक्टराइजेशन फॉर्मूले हो गए, यहाँ पर जो TRIGONOMETRY-II है, यहाँ पर जो कंपाउंड एंगल्स वाला हमने पार्ट कर लिया था, सम एंड डिफरेंस वगैरह ये सब फैक्टराइजेशन का पार्ट कर लिया। अब आगे जो है किसी ट्रायंगल के जो एंगल्स होते हैं उससे रिलेटेड जो भी ट्रिग्नोमेट्री है वो सीखेंगे, जो लास्ट पार्ट है इस चैप्टर का उसको भी फिनिश कर लेते हैं। अब लास्ट टॉपिक देखते हैं इस चैप्टर का, TRIGONOMETRY-II का, जिसके अंदर लास्ट टॉपिक है trigonometric functions of angles of a triangle. Last lecture में मैंने इसकी समरी में आपको बताया था ये क्या है, फिर से पूरा डिटेल्ड एनालिसिस इसका करते हैं। सपोज कोई हमारे पास एक ट्रायंगल है इस तरह से, ओके, एंड मैंने आपको ये सिखाया कि किसी भी ट्रायंगल में जो थ्री वर्टाइसेस होते हैं, जिसको हम वर्टेक्स भी बोल सकते हैं, इन तीनों वर्टेक्स के ऊपर जो एंगल होता है, एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी, इस एंगल के सामने वाली जो साइड होती है इसका लेंथ हम लिखते समय इस एंगल का जो नाम है कैपिटल लेटर उसी को स्मॉल लेटर करके दिखाते हैं। स्मॉल ए क्या हो गया, ये जो सेगमेंट बी सी है उसका लेंथ हो गया। इसी तरह से जो ये एंगल बी है तो बी के सामने की जो साइड है ए सी, इस ए सी का लेंथ क्या होगा, स्मॉल बी, इस तरह से। ये जो एंगल सी है, एंगल सी मतलब ये कैपिटल लेटर है, इसके सामने की जो साइड है उसका लेंथ क्या होगा, ये सी है इसलिए स्मॉल सी। तो ये बेसिक कंसेप्ट है, किसी भी ट्रायंगल के अंदर हम ट्रिगोनोमेट्री करते हैं तो जरूरी नहीं कि कोई एक राइट एंगल ही हो, अगर तीनों भी एक्यूट एंगल है तो भी। अब यहाँ पर कंसेप्ट क्या है, कुछ फॉर्मूलेज है जो अप्लाई होते हैं जो डायरेक्ट हम यूज करते हैं, बट डायरेक्ट यूज करने के पहले आपको कंसेप्ट तो आना चाहिए। कंसेप्ट ये है कि the sum of angles of a triangle is 180 degree, you you know very well कि अगर किसी भी ट्रायंगल के तीनों एंगल को प्लस करें, सपोज एंगल ए, अब एंगल ए ऐसे लिखते हैं, ठीक है, लेकिन मैं समझो सिर्फ एंगल ए को ऐसे लिखता हूँ, ए मतलब एंगल ए है समझो, A plus B plus C, इस तरह से एंगल का साइन मैं नहीं देता हूँ, हाँ अभी फॉर्मूले में ऐसे करेंगे, इस 180 डिग्री, 180 को हम लेते हैं पाई, पाई रेडियन में, ओके। सो अगर मैं ऐसे करता हूँ कि ए प्लस बी क्या होगा, तो सी उस तरफ गया तो पाई माइनस सी, अगर मैं बोलूँ बी प्लस सी क्या होगा यहाँ पर, बी प्लस सी, तो ए उस तरफ गया तो पाई माइनस ए, इस तरह से, ओके। और अगर मैं चाहूँ ए प्लस सी करना तो A plus C, A plus C, तो ये बी उस तरफ गया तो पाई माइनस बी, ऐसे हो गया। तो मतलब इस तरह से बेसिकली आप किसी भी दो एंगल का सम तीसरे के फॉर्म में ला सकते हो पाई माइनस करके। अब यहाँ पर कंसेप्ट क्या है, फॉर्मूला क्या है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन तो यहाँ है नहीं। चलो मैं आपको बताता हूँ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन अगर होगा तो क्या करेंगे। यहाँ पर ये तीन लेवल है समझो, हम्म, इन तीनों के लिए, और बेसिक ये पहला है। सबसे पहले बात करते हैं कि अगर ये a plus B है, ओके, और इसका मैं साइन निकालना चाहूँ, sine of A plus B, तो इसका आंसर क्या आएगा, sine of A plus B क्या आएगा, साइन सी आएगा डायरेक्ट। किसी भी ट्रायंगल जिसका नाम हो ट्रायंगल एबीसी, ऐसे ट्रायंगल में sine of sum of two angle is sine of third angle. अगर इसी तरह से मैं बोलूँ साइन बी प्लस सी क्या होगा, तो देखो ए बी सी तीन है यहाँ पर, ए, अब यहाँ से देखते हैं सी और बी, समझो इस तरह से है, ऐसे है समझो, ए बी सी ऐसे लो या ऐसे लो, चलो तीन एंगल है। तो यहाँ पर ए प्लस बी किया ना, ए प्लस बी तो सी आंसर आएगा, बी प्लस सी किया ना, बी प्लस सी तो तीसरा आंसर आएगा, यानी साइन ए। और अगर मैं A B A plus C करता हूँ, ए प्लस सी, तो आंसर क्या आएगा, साइन बी। बट कैसे, कैसे आ रहा है ये, तो ये मैं आपको बताना चाहूँगा, इसको प्रूफ करके दिखाता हूँ कि चलो सबसे पहले ए प्लस बी लेते हैं, A plus B is equal to, यहाँ पर से देखो ए प्लस बी क्या होता है, पाई माइनस सी। क्यों ऐसा, क्योंकि A plus B plus C क्या होता है, पाई, तो सी को उस तरफ ले गए तो पाई माइनस सी। अब यहाँ पर ए प्लस बी है, यहाँ पर पाई माइनस सी है, मुझे क्या लेना है इसका साइन, तो साइन दोनों तरफ ले लेते हैं, अगर कॉस पूछा होता तो कॉस ले लेते। Sine A plus B is equal to sine pi minus C, तो क्या आ जाएगा देखो पाई माइनस, ट्रिक याद करो जो मेरा इसका पिछला लेक्चर था उसके अंदर मैंने बताया था, पाई माइनस अगर हो अलाइड एंगल्स वाले ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस तो क्या करेंगे, कौन सा क्वाड्रेंट आता है याद है आपको, इस तरह से था देखो, फर्स्ट सेकंड थर्ड, एकदम जान है ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस की, ये ऑल स्टूडेंट्स टेक कॉफी, याद करो। पाई माइनस, पाई ये होता है, ये जीरो होता है, ये पाई बाई टू होता है, पाई माइनस होगा तो यहाँ करते हैं, पाई प्लस होगा तो माइनस होगा तो ऊपर, प्लस होगा तो नीचे, pi. So pi minus C, pi minus मतलब सेकेंड क्वाड्रेंट, सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव, तो साइन है, साइन का आंसर पॉजिटिव आएगा, पाई को हटाएंगे तो साइन का साइन रखेंगे। अगर यहाँ पर पाई बाई टू होता या पाई बाई टू का मल्टीपल होता तो हम लोग क्या करते हैं, चेंज कर देते, साइन को कॉस कर देते, ओके, और ये सी आ जाएगा, पाई हट गया, सी आ गया, साइन सी, और pi minus, pi minus second quadrant में साइन जो पॉजिटिव होता है तो प्लस में आंसर आया, sine A plus B is equal to sine C.
समझ गया? इस तरह से देखो ये पहला प्रूफ है। एंड इसी का यूज़ करके जैसे मैंने यहाँ किया ना, इसी का यूज़ करके b plus सी और a plus सी के लिए भी फॉर्मूला ला सकते हो, बहुत आसान है। यहाँ b plus सी लोगे तो पाई माइनस ए आएगा, तो बिल्कुल ये आ जाएगा। तो ये तीन फॉर्मूले आपको साइन वाले हैं जो याद रखने हैं। इसी तरह से कॉस के लिए भी फॉर्मूले हैं। यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा, अब ये तो सीख गए आप, ओके। कॉस के लिए फॉर्मूला लेते हैं, अगर कॉस होगा तो क्या करना, सपोज यहाँ पर ये a plus B है, a plus B कैसे आएगा, ये c वहाँ गया तो पाई माइनस सी। एक्चुअल में कॉस का फॉर्मूला ये होता है, कॉस अगर a plus B है तो a plus B है तो क्या आएगा, तो चलो प्रूफ करके देख लेते हैं ना, दोनों साइड में कॉस ले लेते, cos a plus B is equal to cos pi minus C. So cos A plus B ये तो है ही है इस तरफ, इस तरफ क्या होगा, ये पाई हटेगा तो कॉस का कॉस रहेगा और ये सी आ जाएगा। आप कौन से क्वाड्रेंट में चेक करो, cos pi minus C, pi minus, pi minus second quadrant में साइन पॉजिटिव होता है, ये तो कॉस है तो ये निगेटिव आएगा। समझ में आया? कॉस ए प्लस बी है तो क्या आ गया, माइनस कॉस सी आ गया। यहाँ पर माइनस आ रहा था नहीं, because ये सारे जो पाई माइनस करने के बाद सेकंड क्वाड्रेंट में आ रहे थे, साइन था, एस साइन था, साइन पॉजिटिव आएगा क्योंकि सेकंड क्वाड्रेंट में pi minus theta second quadrant में। लेकिन जब कॉस की बात करते कॉस, तो कॉस में जब पाई माइनस होगा, पाई माइनस सेकंड क्वाड्रेंट में एस होता है, साइन पॉजिटिव कॉस निगेटिव होता है, इसलिए निगेटिव है। अब यहाँ पर ए प्लस बी की जगह बी प्लस सी कर दो या ए प्लस सी कर दो और यहाँ कॉस ले लोगे तो आएगा वही, क्या आएगा, माइनस में आंसर आएगा, कॉस आएगा, माइनस में कॉस। यहाँ बी प्लस सी है तो तीसरा एंगल ए है, ए प्लस सी है तो बी आएगा। समझ में आया? इस तरह से ये कॉस वाले फॉर्मूले हो गए, ये साइन वाले थे। मतलब अगर साइन ए प्लस बी है तो आंसर साइन सी आएगा, पॉजिटिव आएगा। कॉस ए प्लस बी है तो माइनस में कॉस ही रहेगा, कॉस का कॉस ही रहेगा बट निगेटिव आ जाएगा। और एंगल जो ए प्लस बी है तो तीसरा एंगल आ जाएगा सी, बी प्लस सी है तो ए आ जाएगा। याद रखेंगे आप। तो ये क्या हो गया, साइन और कॉस से रिलेटेड। इसी तरह से टैन अगर करोगे तो यहाँ पर कॉस कॉस के बदले टैन लोगे, tan A plus B, tan A plus B, तो ये tan pi minus, pi minus है, पाई को हटाए टैन का टैन रहेगा और पाई माइनस सी यानी सेकंड क्वाड्रेंट निगेटिव आ जाएगा। यानी अगर कॉस है वहाँ टैन होगा तो भी ऐसे ही आएगा बट माइनस में आएगा। ठीक है, अभी एक और हम लोग लेते हैं कि यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा, आपको दिखाई दे रहा है क्या यहाँ पर? चलो थोड़ा यहाँ नहीं दिख रहा होगा लाइट की वजह से, समझ लेना आपका लेना। ये बी प्लस सी है। हाँ, अगर समझो ये हाफ एंगल है तो क्या होगा, हाफ एंगल मतलब कि sine A plus B upon two है, यानी कोई भी दो एंगल है ए और बी ट्राइंगल के अंदर, उसको टू से डिवाइड किया हमने, तो क्या करेंगे, तो चलो ए प्लस बी है ना, ठीक है, और यहाँ पर सी को उस तरफ ले गए, दोनों को टू से डिवाइड कर दो, साइन चाहिए ना, दोनों में साइन दे दो, sine A plus B by two, और यहाँ भी साइन दे दो, pi minus C upon two, pi by two अलग कर दो, अपॉन टू दोनों में कर दो, अब देखो जब भी साइन 90 माइनस होता है ना, 90 माइनस, तो 90 है, पाई बाई टू है, तो ये साइन का कॉस हो जाएगा और ये सी बाई टू हो जाएगा। समझ में आ रहा है मैंने क्या सिखाया आपको? जब भी पाई होगा ना, पाई माइनस पाई होगा, टू पाई होगा, थ्री पाई होगा, तो साइन को साइन रखते हैं, कॉस को कॉस, नो चेंज। लेकिन पाई बाई टू है या थ्री पाई बाई टू है, फाइव पाई बाई टू है, तो चेंज करना पड़ेगा। अब ये क्वाड्रेंट देखो, pi by two minus, pi by two ये है, पाई बाई टू माइनस मतलब पीछे और प्लस होता तो आगे, यहाँ पर पाई बाई टू माइनस मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट, यहाँ पर फर्स्ट में ए, ए फॉर ऑल, सबके सब पॉजिटिव होते हैं, तो यहाँ पर सी बाई टू आ जाएगा। ये क्या था, sine A plus B by two, समझ में आ रहा है? तो sine A plus B by two क्या आ जाएगा, कॉस सी बाई टू, यानी अपॉन टू वाले भी होंगे तो इस तरह से आएंगे। और पाई बाई टू माइनस है, पाई बाई टू माइनस है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में सब पॉजिटिव आएंगे, निगेटिव नहीं आएंगे, बट साइन का आंसर कॉस आ रहा है। यहाँ पर क्या था, साइन का आंसर साइन आ रहा था, अपॉन टू नहीं था। यहाँ पर साइन का आंसर कॉस क्यों आया, क्योंकि अपॉन टू है, तो अपॉन टू की वजह से ये जो पाई था पाई बाई टू हो गया, उसके वजह से हो गया। इसी तरह से अगर आप यहाँ पर B plus C by two लेते हो या A plus C by two लेते हो इस तरह से, ओके, साइन साइन करके, तो आंसर यही आएगा, साइन का कॉस आएगा, साइन का कॉस आएगा प्लस में, बी प्लस सी है तो तीसरा एंगल ए है, A by two, A plus C है तीसरा एंगल बी है, बी बाई टू, बस इतना आसान है। अभी समझो ये जैसे मैंने साइन लिया है, इस तरह से यहाँ कॉस होता, कॉस अगर कॉस रहेगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, चलो यहाँ पर कॉस लेके दिखाता हूँ मैं, समझो दोनों तरफ कॉस लेते हैं, देखना ध्यान से क्या होगा, कॉस कर दिया और कॉस कर दिया, ये कॉस कर दिया, ये 90 की वजह से 90 को हटाएंगे तो कॉस का हो जाएगा साइन, और ये सी बाई टू है। अभी साइन देखो 90 माइनस 90 माइनस मतलब first quadrant all positive, positive आएगा, मतलब समझिए कॉस होगा तो साइन आ जाएगा, साइन था तो कॉस आ गया, कॉस था तो साइन आ गया। अब इसके भी तीन फॉर्मूले आएंगे इसे, जैसे ये साइन वाले तीन फॉर्मूले हैं, A plus B, B plus C और सी ए प्लस सी के लिए, वैसे इसके लिए भी तीन फॉर्मूले। तो आपको क्या करना है, ट्रिक याद रखना है। अगर कभी ये भूल गए कि यार कैसे सीखा था मैंने थर्ड एंगल का, तो ये याद रखो कि ए बी और सी को प्लस करेंगे तो पाई आता है, और यहाँ से हम कोई भी फॉर्मूला कभी भी जो है डिड्यूस कर सकते हैं, इतने सारे फॉर्मूले याद रखने की ज़रूरत नहीं है। बेसिक जैसे मैंने बताया ना किस तरह से लेना है, इस तरह से। तो ये हो गया topic trigonometric functions of angles of a triangle. तो हमारा जो इलेवेंथ का सिलेबस है इसके अंदर इतने ही, अभी जो नया सिलेबस है, पहली बात तो ये बोलूँ कि MHT-CET का सिलेबस लास्ट वीक आने की वजह से जो एग्जैक्ट जो मार्किंग स्कीम आई है, अपडेटेड सिलेबस आया है, जिसमें इलेवेंथ के लास्ट ईयर तक जो चैप्टर्स होते थे अभी थोड़ा सा अलग चैप्टर्स है, ओके, टेन चैप्टर्स है, उसमें से ये चैप्टर जो है अभी मैंने बताया इससे रिलेटेड कोई स्टडी मटेरियल है नहीं, बट जो हमारा सिलेबस महाराष्ट्र बोर्ड का है उसके अंदर जो इलेवेंथ का चैप्टर है उसके अंदर जो भी कंटेंट है वो मैंने आपको दे दिया, यहाँ पर सारी चीज़ें दे दी हैं। अभी मैं क्या करने वाला हूँ, इसके एमसीक्यू की प्रैक्टिस कराने वाला हूँ। सबसे पहले तो आप स्क्रीनशॉट ले लो इसको, ठीक है। मैंने आज आपको क्या सिखाया है कि जो चीज़ें हैं उसको रट्टा नहीं मारना है पहली बात तो। ट्रिगो ये जो ऐसा चैप्टर है कि ये चैप्टर हर जगह होता है। जैसे आपको पता है कि कोई भी खाना बनेगा या कोई भी भाजी बन रहा है उसके अंदर नमक होना बहुत ज़रूरी है। इसी तरह से मैथमेटिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें नमक का काम करता है ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शंस। तो इसीलिए जो ये ट्रिगो है ये एकदम बेसिक है, ये आपको आना ही चाहिए। इसका पूरा बेस जो है, अगर आपको नहीं पता पूरा बेस तो यहाँ पर मैं लिंक दे देता हूँ डिस्क्रिप्शन में, देख लो स्टार्टिंग के भी फॉर्मूले, और मेरे पिछले वीडियोस देखो तो आपको बेस देखने की भी जरूरत नहीं होगी, पिछले वीडियो देखो, ठीक है। आपको साइन कॉस का थोड़ा तो बेस आता होगा, तो ये सब मैं थोड़ा सा MHT-CET के लेवल से सिखा रहा हूँ, इसलिए एकदम जीरो से नहीं सिखा रहा हूँ। मतलब जो भी नाइन टेंथ का मैंने नहीं सिखाया आपको, क्योंकि हम अभी थोड़ा हायर लेवल सीख रहे हैं ना, आप इलेवन ट्वेल्थ सीख चुके हो समझो। तो मुझे यही बोलना है कि ये जो ट्रीगो है ये नमक का काम करेगा, अगर ये आपको नहीं आएगा तो किसी भी चैप्टर में टेस्ट नहीं आएगा आपको, तो बहुत अच्छे से सीखना है। ओके, अभी ये जो है इलेवेंथ के ट्रीगो का पार्ट हमने सीख लिया है। इसके साथ साथ ट्वेल्थ में भी मैथ्स वन में थर्ड चैप्टर है ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शंस, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और आपको बता दूं वो जो तीसरा चैप्टर है ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शंस, वो पूरा जो अभी मैंने ये टॉपिक सिखाया ना trigonometric functions of angles of a triangle, इसके ऊपर डिपेंड है। यानी जैसे मैं ये सिखा रहा हूँ ये तो शुरुआत है, इसी के बेसिस पर बहुत सारे अलग अलग जो फॉर्मूलेज है। तो हम देखो यहाँ पर हमें ना फॉर्मूला क्रिएट करना आना चाहिए, फॉर्मूला बनाना आना चाहिए। और आज के सारे पूरे लेक्चर में आपने देखा होगा कि मैं बार बार आपको बता रहा हूँ कि ये फॉर्मूला कैसे आ रहा है, ये फॉर्मूला ऐसे आ रहा है, ये फॉर्मूला कैसे आ रहा है। तो मैं ये नहीं बोलूँगा कि यहाँ पर three three six three nine three twelve फॉर्मूले से सब रट्टा मारो, मैं ये बोलूँगा सिर्फ ट्रिक याद रखो, ये ट्रिक याद रखो, कुछ भी आया तो तुरंत फॉर्मूला क्रिएट करो रफ में, रट्टा मारने की कोई ज़रूरत नहीं है। ट्रिगो को एकदम अच्छे से प्रैक्टिस करो। और यहाँ पर ये चैप्टर फिनिश हुआ है, मैं अब क्या करूँगा, एमसीक्यू की प्रैक्टिस इस चैप्टर के बेसिस पर जितना भी टॉपिक इसके अंदर कवर है, आज मैंने दो लेक्चर में जो दिया है उन टॉपिक्स के ऊपर एमसीक्यू अच्छे अच्छे देने वाला हूँ आपको। जो उसके साथ साथ जो प्रीवियसली प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन है MHT-CET में, कुछ जेईई मेंस के अंदर, वो सारे क्वेश्चंस में आपको देने की कोशिश करूँगा, उसकी प्रैक्टिस भी कराऊंगा। और इतना ही नहीं, इतना ही नहीं, एक तो सेशन मेरा होगा चैप्टर के ऊपर जिसमें मैं प्रैक्टिस कराऊंगा एमसीक्यू की, और उसके बाद एक अलग से सेशन में ऐसा लूँगा जिसमें आपका, आप ऐसे समझ सकते हैं ऑनलाइन एग्जाम होगा, क्वेश्चंस आएंगे और आपको उसका आंसर देना होगा, और एक अलग तरीके का मैं आपकी एग्जाम्स लूँगा हर चैप्टर के ऊपर, जो आप टेस्ट सीरीज समझ सकते हो, उसमें आप अपना इवेल्युएशन खुद कर पाएंगे कि आपको कितने मार्क्स आ रहे हैं, और तुरंत ऑन the spot जो है आपका रिजल्ट आएगा। तो ये सब चीज़ें होने वाली है। मैं कोशिश करूंगा कि इस लेक्चर के बाद सीधे एमसीक्यू पे ना जाके आपको इस चैप्टर के अंदर जितने भी शॉर्टकट ट्रिक्स है वो भी मैं दे दूँ कुछ एग्जाम्पल्स के साथ। और उसके बाद और जो एमसीक्यू की प्रैक्टिस होगी वो लाइव होने वाली है, उसमें आप मेरे साथ बात करोगे, ओके, कमेंट्स के जो चैट में, और मैं क्वेश्चंस दूंगा आपको, आप आंसर जो है अंदाज़ा लगाएंगे कि इसका आंसर क्या हो सकता है, मैं उसका फाइनल आंसर बताऊंगा और मैं बताऊंगा कि कैसे वो सॉल्व हो रहा है। समझ में आ रहा है। उसके बाद मैं कोशिश करूंगा कि आपको डीपीपी देने की, जो आप जानते हैं जनरली एंट्रेंस एग्जाम की प्रैक्टिस के लिए डीपीपी होती है, तो डीपीपी देने की कोशिश करूंगा कि डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम जिसको हम बोलेंगे कि जितनी क्वेश्चंस की मैं प्रैक्टिस कराऊंगा लगभग उतने ही क्वेश्चंस मैं आपको सेल्फ स्टडी के लिए दूंगा कि आप घर पर प्रैक्टिस कर पाएंगे। तो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है हमारी जो सीरीज़ है EKLAVYA बैच जो है, ये सिर्फ MHT-CET के लिए नहीं है, ऐसा मत समझना कि सिर्फ MHT-CET है। अगर आप जेईई मेंस की तैयारी कर रहे हो ना तो आपके लिए भी बहुत ही सूटेबल है ये। ओके, अभी हम स्पेशली महाराष्ट्र स्टूडेंट्स के लिए ये कर रहे हैं। आपको बता दूं कि जो MHT-CET की एग्जाम होने वाली है और जेईई मेंस की एग्जाम होने वाली है, तो एक नेशनल लेवल एग्जाम है जेईई मेंस और MHT-CET state level exam है। ओके, तो हुआ क्या है कि पहले जेईई मेंस का लेवल जो सीबीएसई एनसीईआरटी का था और अभी भी है। महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड के सिलेबस के बेसिस पर MHT-CET पहले था। महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड का जो सिलेबस है वो एनसीईआरटी से थोड़ा कम था। अभी सिलेबस चेंज हो गया ट्वेल्थ का, आपका इलेवेंथ का सिलेबस लास्ट ईयर चेंज हुआ, थोड़ा अपग्रेड हुआ। तो एनसीईआरटी का जो सिलेबस है, मैंने खुद चेक किया है, एनसीईआरटी का जो सिलेबस है वो लगभग लगभग अब सेम हो चुका है, थोड़े थोड़े टॉपिक्स का खाली डिफरेंस है। यानी कि अगर आप जो मैं सिखा रहा हूँ वो पढ़ रहे हो, इसका मतलब आप जेईई मेंस की भी तैयारी कर रहे हो और MHT-CET की भी तैयारी कर रहे हो। ओके, और जहाँ भी मैथ्स होता है, ओके, इलेवन ट्वेल्थ के बेसिस पर मैथ्स की एंट्रेंस जो भी होती है, सारी एंट्रेंस की तैयारी आपकी हो रही है। समझ में आ रहा है? हाँ, जो थोड़े टॉपिक अलग है, जैसे यहाँ पर इलेवेंथ में हमारे आ, समझो कि एटीन चैप्टर में से टेन चैप्टर्स लिए हैं, बट जेईई मेंस में क्या है कि इलेवेंथ के भी कुछ चैप्टर्स और भी टॉपिक्स हैं, वो थोड़ा आपको बाद में अलग से करना पड़ेगा और मैं कोशिश करूंगा इस सीरीज होते होते वो भी आपको कराऊं। तो अगर आप दोनों एग्जाम दे रहे हैं MHT-CET और जेईई मेंस, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोनों एग्जाम के लिए आप प्रिपेयर हो रहे हैं। कंटेंट यही है, टॉपिक यही है। आप मुंबई में, महाराष्ट्र में पढ़ो, गुजरात में पढ़ो, राजस्थान में पढ़ो, यूपी बिहार में पढ़ो, कर्नाटक में पढ़ो, कहीं भी पढ़ो, सारा सिलेबस एनसीईआरटी बेस्ड है, या तो स्टेट बोर्ड जो है वो एनसीईआरटी को ही फॉलो कर रहा है। मैं ऑल ओवर इंडिया घूम रहा हूँ, हर स्टेट में घूम रहा हूँ, सब स्टेट की बुक्स देख रहा हूँ, यहाँ पर भी रह के देख रहा हूँ, और मैं जहाँ भी जाता हूँ ट्रैवलिंग के लिए वहाँ स्टूडेंट्स को पकड़ लेता हूँ, उनकी बुक्स मांगता हूँ, दिखाते रहे स्टेट में क्या है। और देखने के बाद मैंने पाया यार ये तो महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड को लगभग सेम ही है सब जगह पे। ओके, तो आप जरा भी मत डरो, आप मेरे साथ तैयारी करो, मैं आपको बहुत कुछ देने वाला हूँ। हाँ, थोड़ा सा फ्रीक्वेंसी अभी कम है लेक्चर्स की, धीरे धीरे हम लोग लेक्चर्स की फ्रीक्वेंसी बढ़ाएंगे। अगर आप बोर्ड्स की तैयारी करने में पीछे हैं तो फटाफट बोर्ड्स का जो है कंप्लीट कर लो फटाफट, उसके बाद एकदम फ्री होके इस ये सब करो। ओके, क्योंकि आगे चल के आपके एडमिशन जो है एंट्रेंस के बेसिस पर ही होने वाले हैं, MHT-CET और जेईई मेंस के बेसिस पर। बोर्ड्स का जो है क्वालिफाइंग क्राइटेरिया होता है फिफ्टी परसेंट पीसीएम होना चाहिए, समझ में आ रहा है। फिर भी बोर्ड्स में भी अच्छा करना है, एंट्रेंस में भी अच्छा करना है। हम जो काम कर रहे हैं उसमें पूरा अपना हंड्रेड परसेंट देने वाले हैं, ये अपना दिमाग में रखो।
क्यों पढ़ रहे हो, क्यों पढ़ रहे हो? हंड्रेड परसेंट देने के लिए पढ़ रहे हो, नहीं तो मत पढ़ो ना। स्टूडेंट हो, विद्यार्थी हो, पूरा पढ़ो। खाना खा रहे हो अच्छे से खाओ, गाड़ी चला रहे हो अच्छे से चलाओ, पढ़ रहे हो तो अच्छे से पढ़ो, टाइम वेस्ट होगा ना नहीं तो। बहुत से बच्चे क्या होते हैं, पढ़ते भी रहते, मोबाइल में भी देखते, टीवी भी देखते, पढ़ भी रहे, वो ऐसा नहीं करना। टीवी देखना है सब बंद करो, अच्छे से टीवी देखो। मोबाइल देखना है सब बंद करो, अच्छे से मोबाइल देख लो। हाँ, जब पढ़ रहे हो सब बंद, सिर्फ पढ़ाई होनी चाहिए। जो भी काम करो अच्छे से करो। ट्वेल्थ दे रहे हो, बोर्ड दे रहे हो, अच्छे मार्क्स लाओ, जितना हो सकता है लाओ। एंट्रेंस देने वाले हो, ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स लाओ। कॉम्पिटिशन जो है बहुत टफ है तुम्हारा, जितना ज़्यादा मार्क्स लाओगे उतना अच्छा कॉलेज मिलेगा, मनचाहा कॉलेज मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो चैप्टर है इसका सिनॉप्सिस, मैं यहाँ सिनॉप्सिस क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि हम लोग एक्सरसाइज के क्वेश्चंस नहीं कर रहे हैं जो टेक्स्ट बुक वगैरह है, पूरे चैप्टर की समरी कर रहे हैं, उसको पूरा निचोड़ ले रहे हैं। इस पूरे चैप्टर के अंदर क्या सिलेबस है, क्या कंटेंट है, वो मैंने सब कुछ करा दिया है। अगर आपने इलेवेंथ का नहीं सीखा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं इलेवेंथ में ये चैप्टर। अभी मेरे दो लेक्चर अगर आप देख लिए होंगे ना तो ये चैप्टर आपका तैयार हो गया। अभी मैं आपको MHT-CET के लिए शॉर्टकट्स बताने वाला हूँ। शॉर्टकट्स क्या होंगे कि कोई भी क्वेश्चन आया तो उसके अंदर कुछ ना कुछ शॉर्टकट ट्रिक होगी जो हम यूज़ कर सकते हैं। जरूरी नहीं कि आपने जैसे इलेवन ट्वेल्थ में कोई भी क्वेश्चन है उसको स्टेप बाय स्टेप पूरा पैराग्राफ में सॉल्व किया है, एक पेज में सॉल्व किया, वैसा करें। कुछ शॉर्टकट ट्रिक्स मैं दूंगा, फॉर्मूलेज बताऊंगा अलग अलग, जैसे अभी मैंने बताया, और भी कुछ दूंगा, एमसीक्यू की प्रैक्टिस भी होगी, सब कुछ होगा, बहुत कुछ होगा। धीरे धीरे करके मैं आपके लिए एक फॉर्मेट बना रहा हूँ, उस फॉर्मेट में पूरा सिलेबस आपको दूंगा इलेवेंथ के साथ साथ ट्वेल्थ का। सिर्फ आप बने रहो मेरे साथ और वीडियोस को लाइक कर दिया करो। अभी तक मेरा लेक्चर देख रहे हो मतलब आप एकदम एक्साइटेड हो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो अगर पहली बार आए हो तो। और सिर्फ अपने आप को ही फ़ायदा दे रहे हो यार, पूरे महाराष्ट्र के बच्चों के लिए हम यहाँ खड़े होके पढ़ा रहे, पैर दुख रहे खड़े खड़े बहुत देर से, ठीक है। बैठ के पढ़ाने में और खड़े होके पढ़ाने में बहुत अंतर होता है। हाँ, खड़े होके पढ़ाने में मेरा पैर दुख रहा है, लेकिन मुझे मालूम है कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा, इसलिए मैं आपके लिए वो पेन सहन कर रहा हूँ। समझ में आ रहा है? तो मैं चाहूँगा कि सिर्फ आप अकेले मत फ़ायदा लो यार, अपने भाइयों को, अपने दोस्तों को, सबको फ़ायदा लेने दो, सब तक पहुँचाओ, हमारी जो ये मेहनत है सफल होने दो, ठीक है। चलो बाय एवरीवन, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।